Welcome back दोस्तों, आज हम लोग solve करेंगे exercise 3C class 9th RS अगरवाद देखो, जैसे हमने अभी तक सारे question की हैं, इसी exercise के वैसे हम लोग आने वाले question भी solve करेंगे 31 को भी वैसे ही solve करेंगे, तो यहाँ पर हमाई पस given है 15x square plus 2x minus 8 तो हम लोग पिछली question में क्या करते थे, जो पहले होता था और जो बाद में होता लास्ट में, उन दोनों का आपस में multiply कर देते हैं, तो यहाँ पर दोको 8 है, और यहाँ पर आंगे हमाई पस 15 है, 15x8 कर तो 120 का आजाएगा, और यहाँ पर minus लगाएगा, तो यहाँ पर minus लगा जाएगा, sorry, अब यह जाएगा 3s है, 5 चला जाएगा, और 5, 1, देखो, हमारे पास यह आगया factor करने के बात, अब देखो, यहाँ पर बीच में के लिखा हुआ 2, यहाँ पर हमने 2 लिख दिया, हमें, अब इससे ऐसे दो number बनाना है, जिसका sum करने पर हमारे पास 2 आता हो, त इसका मतलब यह गलत है, तो हम लोग कैसे बनाएंगे, देखो, अगर हम लोग कर देते हैं, 5, 2, 10, यहाँ लेते हैं, हम लोग 10, ओके, और फिर कर देते, 3, 2, 2, 4, 3, क्या हो जाएगा, 12 हो जागा, 3, 4, 12 हो जाएगा, plus 12 कर दो, तो अगर हम लोग minus 10, plus 12 करते हैं, तो हमारे पस क्या जाएगा, 2 आजाएगा, आजाएगा 2, 2 बन जाएगा हमारे पस, अगर इन दोनों का multiply तुम कर दो, तो 120 आजाएगा, वो भी minus का, तो कोई दिक्कत, तो को sum करने पर यह आ रहा है, multiply करने में यह आ रहा है, तो हम लोग इसको उठाएंगे, और यहाँ पर लिख दे माइनस 8 आ गया, अब देखो, इन दोनों में से कुछ common लो, इन दोनों में से कुछ common दिख रहा होगा, क्या common आ रहा होगा, इसमें से दिखेगा आपको 5, हम लोग इसमें से 5 common ले सकते हैं, ले लिया, और साथ में यहाँ पर भी x है, यहाँ पर भी x है, तो हमने x भी common ले अब दो यहां पर plus है अब इसमें से हम लोग देखो क्या comment ले सकते हैं अगर हम लोग इसमें से 4 ले ले तो यहां पर आ जाएगा 3x-2 अब देखो यह bracket और यह ब्रेक्ट दोनों प्लस 5 x minus 6 यह given है तो पहले last और first वाले का multiply करो तो minus 6 करो into 21 करो तो यहाँ पर हमारे पास आजाएगा देखो 6 to 1 आजाएगा वो भी किस का हैगा minus 126 आगया बीच में हमारे पास क्या given है plus 5 अब इसका factor करो और हमें ऐसे दो number निकाले जिसका sum करने पर 5 आजाएगा दो फैक्टर करोगे 126 का तो दो कितना जाता है यहां लेका 2 2 6 आट 2 3 आप 63 आ गया अब यह किसे जा सकता 7 9 जा होता है तो 7 से करो 7 9 जा चला जाएगा और फिर यह किस से जा सकता है यह 3 से जा सकता है 3 3 जा 3 3 1 अब दो इन मेंसे ऐसा कुछ करो इन मेंसे ऐसे दो नमबर बना दो जिसका सम हमारे पास 5 मिलता हो देखो दियान से देखोगे तो 3 2 3 कर दो 3 3 जा हो जाएगा 9 ठीक है 7 2 से क्या हो जाएगा 14 हो जाएगा 14 यहां पर हम लोग 14 कर देते हैं तो यह plus कर दो यह minus कर दो इन दोनों को solve करोगे तो य यहां लिखा 21 x square अब यहां पर दोगो plus 5 x है ना plus 5 x की जगह पर यह पूरा put कर दो तो हम लोग इसको लेखेंगे plus 14 x यहां लगा है तो इसलिए यहां पर हमने x लिखा minus 9 x और यहां लिखा minus 6 अब दोनों में से क्या common ले सकते हो इन में से कुछ common दिख रहा है ना क्या 7 लिखा यहां x किया और अंदर हमाई पास 3 हो गया और यहां पर x plus 7 2 हो गया 2 अब इसमें से भी हम लोग कुछ common ले सकते हैं इसमें से हम लोग 3 को common ले सकते हैं 3 और 7 में minus तो अंदर बचेगा 3 x plus 2 अब देखो यह plus कैसे आया हमने जब minus बाहर बुला लिया तो अंदर क्या बचेगा plus देखो इसका opposite हो जाएगा ठीक है तो देखो 3 x plus 2 3 x plus 2 यह दो हैं तो इसको एक bracket में कर देते हैं मतलब common निकाल लेते हैं यहां 3 x plus 2 एक bracket में हो गया दूसरे bracket में हो गया 7 x minus 3 बस यह होगी हमारा answer question number 32 अब 33 प्याज़ाओ question 33 24 x square minus 41 x plus 12 यहां पर दिया है अब सबस इससे पहले हम लोग क्या करें है last और फिस्ट वाले को multiply करते हैं ठीक है तो यहां पर 12 है यहां पर लिखते है 24 लिखो 24 x 12 करदू टू का इसका प्हले इसका पूरा multiply करें तो तो 24 करोगे क्या होगा 24 चरोगे 2-2 चरोगे 24 इसको करो 8 8 2 2 88 आया ठीक है अब यह क्या आगया ह यह आ गया अब हम लोग इसी के factor निकालेंगे और factor निकाल के चेक करेंगे कि ऐसा कौन से दो नंबर हैं जिसका हमाई पास sum करने पर क्या आना चाहिए यह आना चाहिए अब हमें इसमें से ऐसे दो नंबर बनाने जिसका sum हमारे पास minus 41 आजा है तो देखो ध्यान से यहाँ पर लिखा हुआ है 32 तो तूटूज़ा 4 करो, 42 ऐट करो, 8 तूज़ा 16, 16 तूज़ा 32 तो यहां लिको 32 तो अब यहां पर 3 त्रीज़ा क्या हो जाएगा 9 हो जाएगा 9 अगर हम लोग इनको add कर देते हैं तो इनका क्या जागा है पर 41 आजागा हमें माइनस चाहिए था तो यहाँ पर इसे माइनस किया, माइनस माइनस प्लस होता है, माइनस किसका तो माइनस 41 हमने कर दिया, तो हम लोग क्या कर सकते हैं? इसकी जगह पर यह वाला equation माण लोग हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है जो हमने अभी बनाया हुआ है, तो और यहां पर लिखा हमने 24x2, 24x2, यहां लिखा minus 32x, और यहां minus 9x, ठीके, plus 12, यह हमने कर दिया, ओके, आप इसमें सो common लो, common लेने की बारी आगे, तो common क्या ले सकते हो, सूचो, यहां पर 24x2 है, यहां पर minus 32 है, तो यह दोनों किस से कड सकते हैं यह 8 से कड सकते हैं 8 common ले लिए और 7 में यहाँ पर भी X है यहाँ पर भी X है तो X भी common ले लिए अंदर क्या बचेगा अंदर 8 4 होता है 4 8 8 3 24 होता है 3 कर दिया 3 X बचेगा minus 8 4 से करोगे तो 32 आजाएगा तो यहाँ पर 3 X minus 4 बन जाएगा ऐसी इसमें से हम लोग minus 3 को common ले लेते हैं तो यह आजाएगा 3 3 जा 9 तो 3 आजाएगा और अंदर बचेगा हमाँ पस X और यहाँ पर 3 4 दो 12 और दो हमने minus बाहर बुला लिया आए तो यह plus से minus बन जाएगा तो हमारे पस 3 X minus 4 3 X minus 4 आजाएगा तो इसे हमने एक ब्रैकेट में करेंगे 3 X minus 4 ब्रैकेट क्लोज और दूसरे ब्रैकेट में 8 X minus 3 यह हो गया हमारा question number 33 का answer अब 34 पर आजाओ 34 में कह रहा है 3 X square minus 14 X plus 8 दो 8 और 3 का multiplied 8 बंजा 8 2 से सिख्टी है थी है 24 तो यहां पर क्या हो जाएगा 24 बीच में हमारे पास दिया हुआ है minus 14 दोगो इसका factor कितना बहुत simple है दोगो simple से यह करो 12 कर दो और यहां पर करो 2 12 तोजा 24 होता है यहां minus करो और यहां minus करो तो क्या जाएगा हमारे पास minus 14 आजाएगा minus 14 समझ दिया इतनी बात अब क्या करो इसको उठा दो और यहां पर put करो दो बस हमारा answer आगया देखो कैसे यहां लिखा हमने 3 X square और minus 14 की जगह पर हम लिग सकते है क्योंकि इसका मतलब यही होता है minus 14 तो यहां पर हमने लिखा minus 12 यहां कर दिया X क्योंकि यहां X लगा हुआ है minus 2 यहां पर भी X कर दिया plus कर दिया 8 अब इसको solve करो सबसे पहले हम लिख इसमें से देखेंगे क्या common ले सकते हैं यहां पर 3 भी common ले सकते हैं X भी common ले सकते हैं अंदर बचे का हमारे पास X यहा पर माइस और यहाँ पर हो जाएगा हमारे पस 4 3 4 होता है चिंगे अब दखो यहाँ पर हम लोग 2- do सकते और साथ में लेते माँनस फॉल ले लेंगे तो माइनस फॉल डे दो बचे x और यहां plus से हो जाएगा minus of 2, 4 जाएट होता है तो x minus 4 अब हम लोग इसे एक bracket में कर देते हैं x minus 4 है x minus 4 है x minus 4 एक bracket में और 3x minus 2 दूसरी bracket में और यह हो जाएगा हमारा question number 34 का answer अब हम आते हैं 35 पे 35 में हमारे पास question given है 2x square plus 3x minus 90 ठीक है तो क्या करो minus 90 into 2 करो पहले है ना minus 90 into 2 अतलब क्या हो गया minus 180 ठीक है और बीच में हमारे पास given है 3 अब हमें इसका factor करना 180 का तो भाई कर देते हैं 180 किया 2 से करो 290 18 0 2 से करो 45 और फिर 5 से करो 590 45 हो जा फिर 3 से करो 3 3 1 अब इसको solve करो देखो कैसे करेंगा हम लोग ध्यान से देखो इसे अब हमें ऐसे दो number चाहिए ना जिसका हम लोग sum करते तो हमारे पास 3 आ जाए है ना तो देखो यहां पर लिखा हुआ है 2 2 5 3 3 अगर हम लोग कर दे 5 3 से 15 यहां कर दिया 15 और 2 2 जा 4 4 3 से 12 यहां पर कर दे 12 इनको solve कर दे तो क्या आ जाएगा हमारे पास यह आ जाएगा हमारे पास 3 वो भी plus का आ गया 3 और यहीं दोनों का multiply करोगे तो 180 आ जाएगा तो मतलब हमने सही किया मतलब 3 की जगर पे अब हम लोग यह पुट कर सकते हैं यह है ना तो हम लोग चलो पुट करते हैं तो यहां लिखा हमने 2 x square और यहां पर plus 3 x है ना यहां प्लस 15 x अब देखो x कहां से आया है यहां x लगाता तो हमने यहां भी x कर दिया अब चाहो तो यहां पर कुछ भी कर और साथ में लिखेंगे इसको उठा के यहां लिख देगा तो यहां लिख देगा तो यहां लिखा हमने 2 x square माइनस 12 x यहां कर दिया प्लस 15 x माइनस 90 इसलिए किया क्योंकि इन दोनों में से हम लोग x ही सिर्फ कॉमन ले सकते हैं तो हमारा यह solve नहीं हो पाएगा इसलिए हमने इसको आंगे कर दिया और इसको पीछे कर दिया तो इससे हमारा यह solve हो सकता है अब देखो इसमें से हम लोग 2 भी common ले सकते हैं और x भी common ले सकते हैं तो अंदर बचेगा हमारे पास x और यहां बचेगा हमारे पास 6 2, 6, 12, ठीक है, अब इसमें से हम लोग क्या common ले सकते हैं, इसमें से हम लोग 15 common ले सकते हैं, और यहाँ पर बचेगा अंदर हमाँ पस x-6, 15, 6, 90, समझ गया, तो चलो, यह हमने कर लिया, यहाँ देखा x-6, यहाँ देखा x-6, इन दोनों को हमने लिखा, यहाँ लिखा x-6, एक bracket में, दूसरे bracket में 2x plus 15, सॉरी, हाँ, 15, सही है, बस, यह हो गया हमारा answer, तो 35 complete, अब आओ 36 पर, तो जो 36 है न, वो देख के डर रहे हो गया, बहुत easy है मगर यह भी, बहुत ज़्यादा easy, देखो, यहाँ लिखा हुआ है, root 5 x-square plus 2x-3, root 5 है न, देखो, root देख के डर होगे, अब root का कैसे multiply करें, चलो हम समझाते हैं, यहाँ पर हमें क्या करना होता है, last पहले वाले का multiply, तो यहाँ लिखा है, minus 3, root 5, okay, multiply करें किसे साथ, root 5 के साथ, यहाँ पर किया, देखो, 3 जैसे है, उसको वैसे हमने लिख दिया, देखो, root 5 x root 5 क्या होता है, root 5 x root 5 होता है 5, 5 को, हम लोग क्या लिख सकते है, root 5 x root 5, जब इन दोनों का अपस में multiply किया, तो फिर से 5 आ गया, अब देखो, यह आ गया, इसके साथ multiply में, आप देखो, इसके साथ कैसे आए, देखो, minus 3, इसके साथ multiply में है, जब हमने इन दोनों का multiply किया, तो बन गया 5, 5 x 3 कर दो, तो 15 वो भी किसका, minus का, यह समझ में आ गया, यह समझ में आ गया, कैसे आया, ठीक है, समझ में आ गया, तो comment करके ज़रूर बता देना, अब दोखो, बीच में क्या लिका वा है, प्लस का 2, तो 2 लिख दिया हमने, अब इसको ऐसा factor करो, कि तुम्हारे पस plus 2 आ जाए, तो कैसे करो लोगे factor, दोखो हमें simple पता है, कि हम लोग करेंगे, 5, 3, 15 होता है, 5, 3, 15 होता है, इन दोनों को minus कर दो, तो plus 2 आ जाएगा, हो गया factor, हो गया, अब 2 की जगे पर हमने यह लिख देते हैं, बात कता, अब यहां लिखा हमने, root 5x, square, अब लिखा, plus 5, ओकी, लिखा, 5, और यहा से देखो, जब हम common लेंगे, तभी आपके mistake होने की chance जाता है, देखो, अब इन दोनों में से कुछ common देखी नहीं रहा होगा, तुम्हें, कुछ common नहीं देख रहा होगा, मगर हम अभी दिखाते हैं common, देखो, अगर हमने अभी root 5, into root 5 किया, तो क्या आया 5, है ना, तो यहा यहां पर क्या है, 5 है ना, 5 ही जगा पर हमने यह लिख सकते हैं, कोई problem, तो हमने लिखा, 5 root 5 x, और root 5 x, यहां पर देखो, minus 3 x, और यहां पर minus 3 root 5, ध्यान दे रहो इस बात को, देखो, इसमें से तो हम लोग common ले लेंगा, राम से, क्योंकि यहां भी 3, यहां भी 3, इसी में थोड़ी सी problem थी, तो हमने वो भी solve करती, क्योंकि 5 को हमने ऐसे लिख दिया, तो यह हमारा हो गया, अब आज ओ, अब इसमें हम लोग common ले सकते हैं, अब root 5 को हम लोग common ले सकते हैं, क्योंकि यहां भी दिख रहा है, यहां भी दिख रहा है, तो भाई साब को हमने बाहर तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी तो अब देखो यहां पर root 5 x हमने common ले लिया है तो अंदर बचेगा x ठीक प्लस और क्या बचेगा मैं पस root 5 ठीक यह बचेगा एक root 5 और x हमने बाहर निकालिया तो अंदर बचेगा x और यहां पर root 5 बचेगा root 5 x और minus 3 बस यह होगी हमारा 36 का आंसर अब कोशन नमबर 37 प्यादा देखो इसमें साथ multiply करने में आपको problem होगी मगर होना नहीं चाहिए क्योंकि यहां पर रहे क्या है minus 5 root 3 और पहले में हमारे पास है 2 root 3 इन दोनों को multiply करो 5 2 जा होता है 10 वो भी minus का 10 minus लगाए root 3 into root 3 क्या होता है 3 और 3 into 10 होता है 30 और minus लगा है तो minus 30 ठीक है अब देखो यहां पर क्या है x, x के साथ क्या होता है 1 होता है जब कुछ नहीं होता तो क्या 1 होता है अब ध्यान देना हमें इसके ऐसे factor करने हैं कि plus या minus करने पर 1 आजाए factor का मतलब यह हो है कि इसे factor करो ऐसा और ऐसे 2 number निकालो जिसको हम लोग plus या minus करें तो हम पस 1 आजाए तो देखो ध्यान से अगर हम लोग 6 into 3 करते है 6 5 से क्या हो जाता है 30 होता है 6 into 3 करें तो 30 आजाएगा मगर हमें minus चाहिए तो 6 into minus 5 करो तो minus 30 आजाएगा अब 6 minus 5 करोगे तो 1 भी आजाएगा तो दोनों चीज इसी से आजाएगी है ना आ रही है तो हम लोग क्या करते हैं इसकी जगह पर यह put करते हैं तो हमारा answer आजाएगा तो यहां लिखा हमने 2 root 3 x square plus x की जगह पर लिखा 6 यहां पर x कर दिया minus 5 कर दिया और x कर दिया minus 5 किया और root 3 कर दिया बस इतना की हमने अब देखो हम लोग इससे क्या common ले सकते हैं उपर उपर देखो कि तो तुम्हें देखेगा 2 common ले लोगे और x common ले लोगे है ना मगर अगर ध्यान से देखोगे ध्यान से मन की आपों से तो तुम एक चीज ध्यान करोगे notice कि 6 को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 2 into 3 ठीक है 2 into 3 हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 2 root 3 और root 3 आपी एसे लिख सकते हैं फिर से लिख दैते हैं 2 root 3 in to root 3 यह लिख सकते हैं को देखके 3 into root three into root 3 का मतलब और 3 III 2 जद होता है 6 हम लोग एसे बखेंगे इससे क्या होगा इससे हम लोगो common लेने में easy हो जागा, तो लिखा 2 root 3, यहां लिखा x square, ठीक है, और यहां पर plus किया, फिर लिखा 2 root 3, और फिर साथ में इसके साथ लिख देया, root 3, और यहां पर x है न, तो x भी लिख दो, अब देखो, यहां पर minus 5 है, 5x minus 5 root 3 कर दो, यह rough work है पूरा, ठीक है, यह पूरा क्या होता है, rough work होता है, समझाने के लिए, अब इसमें से देखो, क्या common ले सकते हो, इसमें से हमें दिख रहा है कि 2 root 3, x को हम लों common निका सकते हैं, यहां लिखा 2 root 3, x बाहर, अंदर बचा हमाई पर x plus root 3, चीक, और यहां पर देखो, यहां पर है minus 5 बाहर हमने निका लिए, अं minus यहां था, यहां था, बाहर निकालिया, तो देखो, यह minus plus का बन गया, और यह minus plus का बन गया, बस, यहां पर भी x plus root 3, x plus root 3, तो इसको एक bracket में करते है, x plus root 3, दूसरी bracket में आ जाएगा, 2 root 3 x minus 5, बस, यह होगा हमारा question number 37 का answer, अब 38 करते है, question 38, 7 x square plus 2 root 14 x plus 2, देखो, यहां पर last में क्या given है हमारे पास, last में हमारे पास given है 7, sorry 2, और क्या है 7 है, 7 x 2 होता है क्या, 14, तो हमने यहां पर कर दिया 14, ओके, कोई दिक्कत इसे, नहीं, अब दो, बीच में हमारे पास given है 2, root 14, अब देखो, इसका factor करने से कोई मतलब ही नहीं, देखो, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, root 14, और into root 14, इसको direct हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, तो root 14 into root 14 का मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ कि 14, और इसको हम लोग ऐसे भी कर सकते है, root 14, प्लस, root 14, तो जब हम लोग ऐसे कर दें, तो हमें क्या मिल जाएगा, हमें मिल जाएगा, 2 root 14, देखो, यह भी हमने ले आए यह अना तो हम अपर करते हैं इसके पर अभी यह पूट कर देखे तो क्या करना आप हम लोग इसको क्या करना है तो यहाँ पर root 7 लिख सकते हैं तो आप इसको हम लोग अच्छे से लिखते हैं यहाँ पर हमने लिखा root 7 और यहाँ पर लिख दिया root 7 और यहाँ कर दिया x square चीक है प्लस कर दिया हमने आप दो को root 14 है root 14 को हम लोग ऐसे लिख सकते है root 2 और root 7 और यहाँ पर कर दिया x सेम चीज हम लोग यहाँ पर इसको ऐसे लिख सकते हैं क्या सोचो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं लिख सकते हैं भाई बिलकुल लिख सकते हैं तो लिखा root 2 और root 7 यहाँ कर दिया x plus 2 को भी हम लोग ऐसे लिख सकते हैं root 2 और root 2 इससे कोई problem आ रही है बताओ, कोई भी दिखका थे तो हमें comment करके जरूर पूछो बस हमने क्या क्या है, इनको अच्छे से break कर दिया वो भी किसमें root में, समझ गे इतना तो चलो आंगे बढ़ते हैं, तो अब ध्यान से देखो कि तुम एक एक चीज comment ले सकते हो एक एक चीज को तुम comment ले सकते हो यहाँ पर plus आएगा, तो इसमें दिखोगे अगर इधर से इतने वाले में, तो तुम्हें क्या comment दिख रहा है root 7, और साथ में क्या comment दिखेगा x, ठीक है, सॉरी, root 7 root 7, और साथ में x, अंदर हमाई पास क्या बचेगा, root 7 x, ठीक है और plus में बच जाएगा, हमाई पास root 2, ठीक है, दोखो root 7 x, हमने एक निकाल लिया इससे, तो अंदर बचेगा root 7 और यहाँ पर दो थे, एक बचा, यहाँ पर हमने root 7 x बाहर निकाल लिया, हमाई पास root 2 बचा, इसमें से दोखो क्या common ले सकते हो, इसमें से हम लोग root 2 common ले सकते हैं, तो अंदर बचेगा root 7, ओके, और यहाँ पर बचेगा, plus root 2 बस, दोखो root 7 x plus root 2 यह है न, तो इसे हम लोग एक bracket में करते थे, root 7 x plus root 2 एक bracket में, दूसरे bracket में root 7 x plus root 2, तो हमने देखा कि दोनों हमारे एक जैसे हैं, यह भी 7 है, वो भी root का x है, plus root 2 है, 7 है, root x plus root 2 है, तो हम लोग करें न, क्यों न, हम लोग इसको ऐसे लिख दे है, root 7 x plus root 2 और यहाँ कर दिया whole square, और यह होगी हमारा answer complete अब हम लोग करेंगे 39 question 39, 6 root 3 x square minus 47 x plus 5 root 3, यह given है तो हम लोग पहले कहें, last of us का multiply करते हैं, यहाँ लिखा 5 root 3, into किया 6 root 3, 6 5 जो होता है, 30, तो 30 कर दिया root 3 into root 3 मतलब 3 3, 3 is a 9, और 0, 90 ठीक, बीच में हमारे पास है 47, क्या है 47 वो भी minus का, समझ गे अब देखो, इसको factor करो, factor करने पास ऐसा number लाना कि उसका हम लोग sum करें, तो minus 47 आजाए, तो हमें याद आ रहा कैसे, कैसे हम कर सकते हैं देखो, अगर हम लोग लिख दें यहाँ पर 45, है ना into 2 कर दें, 45 टूजा होता है 90, अब इसी को हम लोग minus minus कर दें, तो minus minus होता है plus, sin minus का आता है, और हो क्या जाएगा 47, हो जाएगा 47, है ना तो complete हो गया, हम यह भी ले आए और यह भी ले आए, आगे है यह, तो हम लोग क्या करते है इसकी जाएब पर यह put कर देते, तो यहाँ लिखा है 6, equal to क्या, 6 root 3, x square, और यहाँ पर लिखा हमने minus 45, x minus 2x, ठीक है, plus 5 root 3, बस कितना हमने कर दिया ओके, अब देखो, इसको solve कैसे करेंगे, अब इसमें हम लोग common कैसे निकाल सकते हैं, देखो, तो अगर ध्यान से देखो कि अभी तो, अभी तो हम लोग इसमें से कुछ भी common नहीं निकाल पाएंगे, ठीक है, अगर इसको हम लोग break कर दे, इस तरह देखो, यहाँ लिखा 45 है, 45 को हम लोग ऐसे लिख दे, 15, 15, 3, 15, 3, 45 होता, 15, 30, 14, 3, 45, ठीक है, 15, 3, अगर हम लोग 3 को ऐसे लिख सकते हैं, रूट 3, इंटू रूट 3, कोई दिकत, 15, रूट 3 और रूट 3, क्योंकि रूट 3 इंटू रूट 3 का मतलब ही 3 होता, ठीक है, तो हम लोग यहाँ पर कड़के देखते हैं, फिर देखें, क्या हम लोग common ले पा रहे हैं या नहीं, अगर नहीं ले पाएंगे, तो कुछ और रिक कर रहेंगे, ठीक है, तो यहाँ लिखा हम लोग 6, रूट 3 x square, ओके, यहाँ पर माइनस 45 की जगह पर हमने यह लिखा, माइनस 15, रूट 3, फिर देखें लिखा, रूट 3, और यहाँ पर x कर दिया, यहाँ बचा हम है, पस 2x, प्लस 5, और यहाँ कर दिया, रूट 3, समझ गयता, अब देखो, इसमें हम लोग क्या common ले सकते, देखो, 6 common लेने बैठोगे, तो भाई साब, 6 तुमें common नहीं मिल पा दिया, तो अंदर दिखो क्या बचा, जो हमने इसे 3 से डिवाइट किया, 3 2 टाइम चला गया, एक रूट 3 निका लिया, एक ही था, x square दो थे, तो एक निकाला, तो एक बचा, अंदर दिखो, 3 5 जा हो जाएगा 15, और रूट 3 हमने बाहर निका लिया, अंदर के बचा, अब इसमें आजाओ, इसमें हम लोग क्या common ले सकते हैं? इसमें तो सबसे पहले हम लोग minus 2 common ले लें, तो भी कुछ नहीं आएगा, क्योंकि 2 सी एडिविजन लें, हम लोग क्या करते है, minus 1 common ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या होगा, क्या change आएगा पता है, सिरिफ sign का change इन दोनों के एक bracket में कर दो 2x minus 5 root 3 bracket close और इधर आ जाएगा 3 root 3x minus 1 बस यह हो गया हमारा question 39 का answer अब question 40 पी आ जाओ 40 भी गिवन है हमारे पास 5 root 5 x square plus 20 x plus 3 root 5 ठीक है अब इसका इसके साथ multiply करो जहां लिका हमने 3 root 5 into कर दिया 5 root 5 ठीक है इन दोनों multiply 5 ठीक हो गया 15 हो गया 5 into 5 हो गया हमारे पास 5 मतलब root 5 into root 5 का मतलब होता है 5 और बताओ यह बताओ 55 जा क्या होता 75 होता भाई 75 तो यहां लिखो 75 ठीक है तो अब 75 हमने कर दिया अब देखो यहां पर लिखा है 20 यहां पर हमने 20 लिखा अब इसकी भाई साब ऐसा फैक्टर कर दो कि सम हमारा 20 गाज है मतलब plus करने पर 20 आ जाए तो हमें यही दिख रहा है इसी को रखके देखें तो 15 इंटू 5 करके दिखा 75 आ रहा है ठीक है सिंपल सी बात है अगर 15 प्लस 5 करते तो 20 आ जाएगा तो हमारा यह भी हो जा रहा हो यह भी हो जा रहा हो रहा है तो चलो इसकी जिखें पर अब हम लोग यह लिखेंगे यह तो कर दें यहां पर लिखा हमने 5 रूट 5 x स्वेट प्लसgeschां च्वर्ट्टी एक सिसे पिलेगो 15 और यहां प controlling 5 और यहां कर दें हमने 3 रूट 5 बस इतना किया अब देखू हम लोग इससे कॉमन ले सकते हैं कुछ हमें तो अभी कॉमन दिख रहा है कि हम लोग कुछ तो कॉमन ले सकते हैं दोखो यहां पर 5 है यह 5 से divisible है तो हम यहां पर 5 common ले लेते हैं और यहां पर x है यहां पर भी x है तो हम लोग x भी common ले लेते हैं अंदर बचेगा सिर्फ root 5 x और यहां पर बचेगा 5 लाइन पर common ले सकते हैं क्यों देखो root 5 यहां पर भी root 5 यहां पर बाहर निकाल लेंगे तो हमारा काम बन जाएगा तो 5 को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं यह तो पता है ना हर बार बता रहे है हर question में तो हम लोग करते है 5x bracket में क्या root 5x plus 3 bracket close और इसमें से हमने root 5 पहार common निकाला अंदर आगे हमारे पार root 5x plus 3 अब देखो यहां पर भी वही यहां पर भी वही तो इससे क्या करो एक bracket में करो root 5x plus 3 करो और दूसरे bracket में करो 5x plus root 5 बस यह हो गया हमारा answer तो question number 40 complete आपको सारे question समझ में आ गया है अगर समझ में आ गया है तो like comment share जरू करो और इस video का हमने aim रखा है 50 like तो 50 like जरूब करवा देना मेरे दूसर तो हम लोग मिलेंगे next video में ठीक है तक तक लिए पढ़ते रहो कोई doubt हो तो comment करके पूछो या फिर instagram की link हमने description में देदी वहां जाकर भी पूछ सकते हो चलो bye bye data